Hello friends, welcome to SGS NursingAcademy. आज हम पढ़ेंगे होम विजिट। फर्स्ट है इसमें डेफिनेशन। होम विजिटिंग और home visit is the process of providing nursing care to the patient at their doorstep. Home visiting या होम विजिट क्या है, एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें पेशेंट को जो केयर दी जाती है, जो नर्सिंग केयर दी जाती है, वो उसके घर पर जाकर दी जाती है। मीन्स पर्टिकुलर एक community areas में घर घर जाकर नर्सिंग देखभाल देना, किसी मरीज़ को या फैमिली मेम्बर्स को एजुकेशन देना किसी बीमारी से रिलेटेड, तो उसको हम बोलते हैं होम विजिट। घर घर जाकर विजिट करना और उनको नर्सिंग care provide करना। नेक्स्ट है इसमें हमारा purpose of home visit. Home visit के उद्देश्य। फर्स्ट है इसमें फॉर प्रिवेंशन ऑफ डिजीज़, यानी हम घर घर जाकर नर्सिंग केयर क्यों देते हैं, इसलिए देते हैं ताकि हम डिजीज़ कंडीशन को प्रिवेंट कर सकें, दूसरे पर्सन में डिजीज़ कंडीशन को स्प्रेड होने से रोक सकें। नेक्स्ट है to carry out simple care in the home. और किस लिए हम होम विजिट करते हैं, सिंपल केयर जो कर सकते हैं हम होम पे, ठीक है, उस केयर को करने के लिए हम होम विजिट करते हैं। सिंपल केयर मीन्स जैसे किसी का ग्लूकोज लेवल चेक करना, ठीक है, देन उनको एजुकेशन प्रोवाइड करनी है, उनका इम्यूनाइजेशन करना है, उनको हेल्थ से रिलेटेड एजुकेशन प्रोवाइड करनी है। सिंपल केयर से रिलेटेड हम क्या कर सकते हैं, उनको एजुकेशन प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक। और हम मेनली होम विजिट करते क्यों हैं, इसलिए करते हैं ताकि हम जो साधारण केयर होती है घर पे ही हम मरीज़ों को प्रोवाइड कर सकें, उन्हें हॉस्पिटल जाने की नीड नहीं पड़े। नेक्स्ट है इसमें promotion of the health of the family members. Family members की जो हेल्थ है उसको प्रमोट करना, पेशेंट की हेल्थ को प्रमोट करना और फैमिली मेम्बर्स की हेल्थ को प्रमोट करना, उनको एजुकेशन देना, उनको बोलना कि अगर घर पे कोई इंसान बीमार है, उसको कोई ऐसी बीमारी है जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में स्प्रेड हो सकती है, तो आपको क्या करना है, उस मरीज़ से दूर रहना, कि खाने के बर्तन, उसके रहने का कमरा सब अलग कर देना। इस तरीके से क्या करेंगे आप, फैमिली मेम्बर्स की भी हेल्थ को प्रमोट करेंगे और पेशेंट की हेल्थ को प्रमोट करेंगे। नेक्स्ट है to meet and felt needs and individual in the family as in case of sickness. Home visit के द्वारा आप क्या कर सकते हो, जो इंडिविजुअल है या जो उसके फैमिली मेम्बर्स हैं, ठीक है, उनको क्या दिक्कत हुई है, उनको क्या ज़रूरत है, उनको किस तरीके से आप केयर दे सकते हो, उन सारी चीज़ों का भी आप पता लगा सकते हो होम विजिट के द्वारा। नेक्स्ट है to assist the To assess the environmental hazards and give health education. क्या करना है, इन्वायरमेंटल हजार्ड्स के यानी इन्वायरमेंट अगर आपने प्रॉपर मेंटेन नहीं रखा, गंदगी बनाए रखी तो कौन कौन सी दिक्कतें हो सकती हैं उसके बारे में बताना। इन्वायरमेंट को असिस्ट करना कि प्रॉपर तरीके से हाइजीन मेंटेन है या नहीं, ठीक है, उस इन्वायरमेंट की वजह से आपको क्या क्या नुकसान हो सकते हो उसके बारे में पेशेंट को और फैमिली मेम्बर्स को एजुकेशन देना। नेक्स्ट है to investigate the source of an infectious disease. और क्या कर सकते हो आप, ये पता लगा सकते हो कि ऐसी बीमारियाँ जो संक्रमित बीमारियाँ हैं, ठीक है, वो किस तरीके से फैल रही हैं, क्या रीज़न है उनका, कहीं ये तो नहीं है कि वो अपनी पर्सनल हाइजीन मेंटेन नहीं कर रहे हैं, उनका खाना बनाने का तरीका कैसा है, उनके घर में साफ़ सफाई है या नहीं है, ठीक है, उनके घर में जो नालियाँ हैं जहाँ से पानी जाता है वहाँ पे क्लीनिनेस है या नहीं है। आप सोर्स ढूंढोगे, ठीक है, आपको मौका मिल सकता है, आपको अवसर मिलेगा होम विजिट आप जब करोगे क्या आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि इन्फेक्शियस डिजीज़ किस वजह से स्प्रेड हो रही है या उत्पन्न हो रही हैं। नेक्स्ट है to provide health education. Health education भी आप प्रोवाइड कर सकते हो होम विजिट के द्वारा। हेल्थ से रिलेटेड अगर कोई लेडी प्रेग्नेंट है तो वो अपने बच्चे को कैसे संभालेगी, उसको अपने बच्चे की कैसे केयर करनी है, उसके बारे में भी आप क्या कर सकते हो, हेल्थ एजुकेशन प्रोवाइड कर सकते हो होम विजिट करके। नेक्स्ट है to assess the living condition of the patient and their family members. और क्या करना, जो पेशेंट्स है उसकी कंडीशन को असिस्ट करना और उसके फैमिली मेम्बर्स की भी कंडीशन को असिस्ट कर सकते हो आप किसके द्वारा, होम विजिट के द्वारा। आप देख सकते हो कि उनका लिविंग स्टैंडर्ड क्या, किस तरीके से वो अपना जीवन यापन कर रहे हैं, ठीक है, पेशेंट और उनके फैमिली मेम्बर्स। नेक्स्ट है to to give care to the sick. जो सिक पेशेंट है या बीमार है, सिक पर्सन है या पेशेंट है, उनको क्या करना है, care provide आप कर सकते हो किसके द्वारा, होम विजिट के द्वारा। नेक्स्ट है to give health education regarding the prevention and control of disease. Home visit अगर आप करते हैं या होम विजिट का एक पर्पस क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट पर्पस है ये, हेल्थ एजुकेशन प्रोवाइड करना डिजीज़ से रिलेटेड कि डिजीज़ कैसे स्प्रेड होती है, क्या इसके साइन सिम्टम होते हैं, इसकी वजह से क्या दिक्कत होती है और इस डिजीज़ को आप किस तरह से कंट्रोल कर सकते हो और कैसे प्रिवेंट कर सकते हो, इसके बारे में भी हेल्थ एजुकेशन प्रोवाइड करना होम विजिट का एक प्रमुख उद्देश्य है। नेक्स्ट है to maintain record and reports of home visit. और क्या है एक purpose home visit का, आप होम विजिट कर रहे हो, जितने भी प्रोसीजर कर रहे हो, जो स्टेप कर रहे हो, जैसी भी केयर दे रहे हो, उन सबके जो पेशेंट के साथ करते हो, फैमिली मेम्बर्स के साथ आप जो केयर दे रहे हो, उन सबको आपको क्या करना है, रिकॉर्ड करके रखना है, ठीक है। जो रिकॉर्ड्स और रिपोर्ट्स हैं उन सबको मेंटेन करके आपको रखना है, ताकि आप आगे का कोई भी प्रोसीजर करो तो आप पीछे के सारे प्रोसीजर को एक बार रिवाइज़ कर लो और देख लो कि आप ये, ये प्रोसीजर आप पेशेंट के साथ कर चुके हो।
नेक्स्ट आता है इसमें advantages of home visit. Home visit के फ़ायदे क्या हैं? फर्स्ट है home visit provides the opportunity to study home and family situation. Home visit के द्वारा क्या है, होम विजिट एक ऐसा अवसर प्रदान करती है जिसके थ्रू जो पर्सन है जो होम विजिट कर रहा है वो फैमिली की सिचुएशन, फैमिली की स्थिति समझ सकता है, ठीक है, घर के माहौल की वो स्टडी कर सकता है, पता लगा सकता है कि इनके घर में जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं, डिजीज़ कंडीशन आ रही है, वो किस वजह से आ रही हैं। नेक्स्ट है home visit clarify the doubt of family members. अगर आप होम विजिट करते हो तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं community areas में जिनको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं होती किसी भी चीज़ से रिलेटेड कि अगर उनको कोई डिजीज़ है या कोई बीमारी है तो इस बीमारी में उनको क्या परहेज़ करना चाहिए, ठीक है, क्या चीज़ उनको खानी चाहिए, क्या नहीं खानी चाहिए। तो जब आप होम विजिट करते हैं तो उस टाइम पे जितने फैमिली मेम्बर्स होते हैं वो आपसे जो भी क्वेश्चन करते हैं अपनी डिजीज़ कंडीशन से रिगार्डिंग, तो उनके सारे डाउट क्लियर हो जाते हैं। तो होम विजिट का एक ये भी फ़ायदा है। नेक्स्ट है home visit provide an opportunity to maintain continuity of family health care. Home visit क्या करती है, एक ऐसा अवसर प्रदान करती है जो नर्सिंग केयर देगा बंदे बंदा या पर्सन उसको, कि पेशेंट की जो हेल्थ होगी वो कंटिन्यू मेंटेन रहेगी और कंटिन्यू उसको हेल्थ से रिलेटेड केयर मिलती रहेगी होम विजिट के द्वारा। नेक्स्ट है home visit also provide an opportunity to look for new situation. Home visit और क्या होम विजिट का फ़ायदा है, ये एक ऐसा अवसर भी प्रदान करती है जिससे आप नई नई सिचुएशंस, नई नई बीमारियाँ, नई नई दिक्कतों को भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कहीं बच्चों में माल न्यूट्रिशन तो नहीं हो रहा है community areas में, जो एडल्सेंट लड़कियां हैं यानी प्यूबर्टी की एज में हैं उनमें कहीं एनीमिया की दिक्कत तो नहीं हो रही है। ये सारी चीज़ें भी आप होम विजिट के द्वारा आइडेंटिफाई कर सकते हो। नेक्स्ट है home visit help to identify the needs and the problems of community. Home visit क्या है, होम विजिट अगर आप करते हो तो इसका एक फ़ायदा ये भी है कि आप जो प्रॉब्लम्स हैं कम्युनिटी में, समुदाय में जो परेशानियां हैं, ठीक है, और जो लोगों की नीड्स हैं, आवश्यकताएं हैं, आप उनका पता लगा सकते हो और उन आवश्यकताओं का पता लगाकर उनको care provide कर सकते हो और जब केयर आप उसको प्रोवाइड करेंगे तो उनकी हेल्थ अपने आप ही इम्प्रूव होगी। नेक्स्ट है home visit providing help in basic understanding of physical and emotional need of individual and to guide them to meet their needs. Home visit क्या करती है, providing help in basic understanding of physical and emotional need of एक इंडिविजुअल जो है या एक पर्सन जो है, ठीक है, उसकी फिजिकल जो इमोशनल नीड्स है उससे रिलेटेड उनके बारे में लोगों को समझाएगी कि आपकी फ़िज़िकल या इमोशनली नीड्स क्या हैं और उनको बताएंगे कि आप इन चीज़ों से या इन नीड्स को कैसे फुलफ़िल कर सकते हो। और अगर आप इमोशनली स्ट्रेस में हैं, परेशानी में हैं या फिज़िकली आपको कोई डिसेबिलिटी है या कोई प्रॉब्लम है तो आप उस चीज़ से कैसे निकल सकते हैं, कैसे बाहर कोप अप कर सकते हैं, इसके बारे में भी क्या है होम विजिट के द्वारा आप लोगों को बता सकते हो। और इसीलिए इसको होम विजिट का एक एडवांटेज बोला गया है। नेक्स्ट है इसमें home visit help to prevent and handling the problems. Home visit किस चीज़ में मदद करती है? प्रॉब्लम्स को दूर करने में और परेशानियों को हैंडल करने में हमारी होम विजिट मदद करती है। नेक्स्ट है home visit help for the prevention of disease. Home visit क्या करवाती है? डिजीज़ को प्रिवेंट करवाने में भी हेल्प करवाती है। नेक्स्ट है home visit help for the promotion of health of the family member. Home visit क्या करवाती है? पेशेंट और फैमिली मेम्बर्स की हेल्थ को प्रमोट करने में हेल्प करवाती है, उनकी केयर करके उनको इंस्ट्रक्शन देके कि किस तरीके से आप बीमारी से बच सकते हो। नेक्स्ट है इसमें principles of home visit. Home visit के प्रिंसिपल्स। होम विजिट के बहुत सारे प्रिंसिपल्स होते हैं। पहला है प्लान्ड एंड पर्पसफुल। इसमें है home visit should be planned based on the purpose requirement of the community. Example survey, static, MCS service. Home visit जो है वो हमेशा कैसी होनी चाहिए? प्लान्ड होनी चाहिए। पहले से ही आपको उसको प्लानिंग करना है, आपको उसका पर्पस ज्ञात होना चाहिए। पर्पस ज्ञात होने का मतलब ये है कि आप होम विजिट कर रहे हो तो आप पहले ही आइडेंटिफाई कर लोगे, पहले ही ये प्लानिंग कर लोगे, ठीक है, ये योजना बना लोगे कि आपको किस पर्टिकुलर किस दिक्कत पे या किस प्रॉब्लम पे अपनी होम विजिट करनी है। लोगों तक आप जा रहे हो तो लोगों को किस पर्टिकुलर किस एक चीज़ के बारे में बताना है और आपको पहले ये डिसाइड कर लेना कि आप होम विजिट किस तरीके से करोगे। आप सर्वे करोगे, एमसीएस सर्विसेज दोगे या आप क्या करोगे, स्टैटिक्स देखोगे कितने बच्चे पैदा हुए तो कितनों की डेथ हुई, कितनी मदर ने डिलीवरी दी तो उनकी डिलीवरी कैसे हुई, कितने बच्चों की पैदा होती ही डेथ हो गई, कितनों की एक साल के बाद डेथ हुई, ठीक है। या आप सर्वे करते हो तो आप पहले ही प्लानिंग कर लोगे कि आपको अपनी होम विजिट किस तरीके से करनी है और उसका एक उद्देश्य भी बना लोगे कि आपका उद्देश्य क्या है। नेक्स्ट है इसमें based on need of people, लोगों की नीड पे बेस्ड आपका एक प्रिंसिपल है ये। इसमें है home visit should be done according to the needs of the people of family. आपकी जो होम विजिट होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए?
जो लोग हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं और जो पेशेंट हैं, उनकी नीड्स पर आपकी होम विजिट डिपेंड होनी चाहिए। उनको किस चीज़ की नीड है। फॉर एग्ज़ाम्पल किसी घर में कोई फीमेल प्रेग्नेंट है, ठीक है, या फिर पर्टिकुलर community areas में हमने डिसाइड कर लिया कि जितनी भी लेडीज़ प्रेग्नेंट हैं तो उन प्रेग्नेंट लेडीज़ को ही हम एजुकेशन देंगे, उनकी ही हम केयर करेंगे। तो पहले ही हमें क्या करना है, देख लेना किस पर्सन को किस चीज़ की नीड है, उनकी आवश्यकताओं के अकॉर्डिंग ही हम उनको क्या देंगे, केयर प्रोवाइड करेंगे। नेक्स्ट है regular and flexible. Home visit should be regular and flexible according to the need of the patient. जो होम विजिट है वो हमें कंटिन्यू करनी है, नियमित तौर पे करनी है और हमारी होम विजिट फ्लेक्सिबल होनी चाहिए पेशेंट की नीड के अकॉर्डिंग। मीन्स जैसे हमने पहले ही डिसाइड कर लिया हम पर्टिकुलर होम विजिट करने जा रहे हैं तो हम एम सी एस सर्विसेज देंगे, ठीक है। तो बीच में अगर अदर कोई दिक्कत आती है, अदर कोई चीज़ है, जैसे कोई कम्युनिकेबल डिजीज़ेस हैं, तो उनके बारे में भी अगर एजुकेशन देने की नीड आ रही है तो हमें एम सी एस सर्विसेज के साथ कम्युनिकेबल डिजीजेस से रिलेटेड भी एजुकेशन प्रोवाइड करनी है पेशेंट को, फैमिली मेम्बर्स को और community areas के जितने भी पर्सन हैं उनको। फ्लेक्सिबल का मतलब है स्ट्रेट नहीं होनी चाहिए, आपको जो करना है, अगर पर्टिकुलर आपने एक उद्देश्य बना लिया कि मुझे इस उद्देश्य पर काम करना है, तो क्या है अगर बीच में कोई ऐसी दिक्कत आती है, अदर कोई प्रॉब्लम आपको दिखती है कि जिस पर आपको एजुकेशन देना ज़रूरी है, लोगों को केयर देना ज़रूरी है, तो आप क्या करोगे, अपनी होम विजिट को थोड़ा सा फ्लेक्सिबल कर लोगे, ठीक है। उसमें क्या है, दूसरी जो दिक्कत है, प्रॉब्लम है, उसको भी ऐड कर लोगे। नेक्स्ट है educative. Home visit should be educative because it gives excellent opportunities for health education and nutrition education. For example, health education और personal hygiene, nutritional aspect, family planning, prevention and control of certain diseases etcetera. Home visit कैसी होनी चाहिए? एजुकेटिव होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए? क्योंकि इसके द्वारा बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, हम लोगों को हेल्थ एजुकेशन दे सकते हैं, न्यूट्रिशन से रिलेटेड एजुकेशन प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है, उनकी पर्सनल हाइजीन से रिलेटेड उनको एजुकेशन दे सकते हैं, उन्हें न्यूट्रिशन कैसे लेना है उससे रिलेटेड उन्हें एजुकेशन दे सकते हैं, परिवार नियोजन के बारे में लोगों को बता सकते हैं, किस तरीके से बीमारी को फैलने से आप रोक सकते हो और बीमारी को होने से रोक सकते हो, उसके बारे में हम लोगों को एजुकेट कर सकते हैं। इसलिए ही एजुकेटिव एक होम विजिट का बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल माना जाता है। नेक्स्ट है इसमें convenient and acceptable. Home visit should be conviction for the family members and it's should be acceptable, not forced. Home visit कैसी होनी चाहिए?
ऐसी होनी चाहिए जो फैमिली मेम्बर्स और जो पेशेंट है वो उसको एक्सेप्ट करें। कभी भी हमें ज़बरदस्ती होम विज़िट नहीं करनी है। बहुत बार ऐसा होता है कि हम community areas में होम विज़िट करने जाते हैं तो अगर हम किसी के घर में जाते हैं और पर्टिकुलर हम किसी पर्सन से कुछ पूछते हैं तो वो पर्सन बताना नहीं चाहते हैं। कुछ लोग तो उल्टे भी चल जाते हैं, आर्ग्यू करना स्टार्ट कर देते हैं। तो उस टाइम पे हमें किसी भी पर्सन को फोर्स नहीं करना, ना किसी से ज़बरदस्ती करनी है कि वो आप अपनी दिक्कतें आपको बताएँ। नेक्स्ट है health problems. Home visit help the nurse to identify the health problems of the family. Home visit किस चीज़ में हेल्प करवाती है? पेशेंट और जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनकी हेल्थ प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करवाने में भी हमारी कौन मदद करता है? होम विजिट का हेल्थ प्रॉब्लम से रिलेटेड जो प्रिंसिपल है वो। नेक्स्ट है hygienic principles. Home visit should be give opportunity for nurse to demonstrate hygienic principle, for example hand washing. Home visit क्या करती है? एक ऐसा अवसर प्रदान करती है, ठीक है, जिसके द्वारा आप लोगों को क्या कर सकते हो, हाइजीन के बारे में एजुकेट कर सकते हो, उन्हें शिक्षा प्रोवाइड कर सकते हो। जैसे हैंड वॉशिंग, आप हैंड वॉशिंग का डेमोस्ट्रेशन करके दिखा सकते हो, बता सकते हो लोगों को कि आपको अपने हैंड वॉश कैसे करने हैं, कितने मिनट तक अपने अपने हाथों को आपको धोना है और आप हैंड वॉशिंग करते हो तो किस तरीके से आप क्या कर सकते हो, बीमारी को प्रिवेंट कर सकते हो। नेक्स्ट है इसमें skill and processor. The nurse should used safe technical skills and nursing processor. Nurse को हमेशा क्या करना है, उसे टेक्निकल स्किल्स का और नर्सिंग प्रोसेसेस का यूज़ करना है होम विजिट के टाइम पे। यानी वो इतनी कुशल होनी चाहिए नर्स, अगर किसी को community areas में वो हेल्थ एजुकेशन दे रही है, नर्सिंग केयर प्रोवाइड कर रही है, तो उसके अंदर इतनी कैपेसिटी होनी चाहिए कि वो फैमिली मेम्बर्स को, पेशेंट को ईज़िली हैंडल कर सके। उसमें पेशेंस होना चाहिए, उसको कभी भी कोई उससे आर्ग्यू करता है या गलत बोलता है तो उसको गुस्सा नहीं करना है, शांत रहकर लोगों को एजुकेट करना है, उनकी केयर करना है। नेक्स्ट है developing rapport. Establish good rapport with the family members, community leader to understand the problems and collect the fact. आपको अपना बिहेवियर कैसा बना लेना पड़ता हो, आपको लोगों से, फैमिली मेम्बर्स से, पेशेंट से बात कैसे करनी है सहानुभूतिपूर्वक। आपको ये दिखाना है कि आप उनके प्रति परेशान हो, ठीक है, आपको उनकी फ़िक्र है, तभी आप क्या कर सकते हो, उनकी प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हो और उनको जो प्रॉब्लम्स हुई हैं या डिजीज़ कंडीशन है या कोई दिक्कतें उनको फेस करनी पड़ रही हैं, तो उन प्रॉब्लम्स को, उन दिक्कत दिक्कतों को आइडेंटिफाई आप तभी कर सकते हैं जब आप में पेशेंस होगा, आप में सहानुभूति होगी और आप उनकी बातों को समझोगे।
नेक्स्ट है इसमें records. Home visit should be recorded in the diary and family folder. ये लास्ट प्रिंसिपल है होम विजिट का। इसमें दिया गया है home visit should be recorded in diary and family folder. हमेशा हमें अपनी होम विजिट को, जहाँ हम गए हैं किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी एरियाज़ में, हमने जितने भी प्रोसीजर किए हैं, जितने घरों में आप गए हो, ठीक है, और जितने घर के लोगों को आपने जो केयर दी है, जो प्रोसीजर किए हैं, उन सारे प्रोसीजर को आपको या तो डायरी में रिकॉर्ड करना है या फैमिली फोल्डर में आपको रिकॉर्ड करके रखना है, ताकि आगे चल के आप उसका अच्छे से यूज़ कर सको। नेक्स्ट है steps of home visit. Home visit के स्टेप्स भी आप इनको बोल सकते हैं, आप इनको फेजेस भी बोल सकते हैं, आप इनको स्टेजेस भी बोल सकते हैं होम विजिट की। फर्स्ट है इनिशिएशन फेज़। इनिशिएशन फेज़ का मतलब है स्टार्टिंग की अवस्था। In this phase the community health nurses clarifies the source of visit and purpose of visit. इस फेज़ में क्या करती हैं जो कम्युनिटी हेल्थ नर्सेज हैं, वो क्लैरिफाई करती हैं कि उन्हें होम विजिट किस तरीके से करनी है, उनकी होम विजिट का पर्पस क्या रहेगा, कि उन्हें पर्टिकुलर किस टॉपिक पर होम विजिट करनी है, ठीक है, किस प्रॉब्लम पे उन्हें ध्यान देना है जब वो डोर टू डोर स्टेप जा रही हैं, मतलब घर दरवाजे तो दरवाजे जाकर care provide krte hain. एक घर से एक घर में जाओगे, फिर दूसरे घर में जाना, फिर तीसरे घर में जाना, ऐसे करके आपको पूरा एक कम्युनिटी जो होती है, एक एरिया जो होता है कम्युनिटी एरियाज, वहाँ के जितने भी घर होते हैं उन सारे घरों में जाकर अपनों आपको केयर देनी होती है। तो पहले ही आप डिसाइड कर लोगे कि आपको कहाँ जाना है, ठीक है, किस तरीके से आपको केयर देनी है, और आप जो केयर दोगे वो किस उद्देश्य पर होगी, मतलब किसका एक उसका एक कोई पर्पस होना चाहिए। जैसे पर्टिकुलर आपको ट्यूबरक्लोसिस से रिलेटेड लोगों को जागरूक करना है, एड्स से रिलेटेड लोगों को जागरूक करना है, या एड्स से रिलेटेड लोगों को हेल्थ एजुकेशन देनी है, तो आप वो पहले ही डिसाइड कर लेंगे। और हम कौन सी फेज़ में डिसाइड करते हैं, इनिशिएशन फेज़ में। नेक्स्ट है प्री विजिट एक्टिविटीज़। नाम से ही पता चल रहा है विजिट से पहले की जो क्रियाएं होती हैं। Before going to home visit she he must gather the information regarding the home location, distance, address and population. Home visit करने से पहले ही, चाहे कोई फीमेल है जो होम विजिट कर रही है या मेल है, वो पहले ही क्या करते हैं, सारी इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट कर लेते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करना मीन्स वो पहले ही डिसाइड कर लेंगे कि कहाँ उन्हें जाना है, ठीक है। उन्हें पहले ही ये आइडेंटिफाई करना है, सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना रहना है कि जहाँ वो जा रहे हैं वहाँ घर कितने हैं, वहाँ की लोकेशन कैसी है, डिस्टेंस कितना, कितनी दूरी पे वो जाएंगे, ठीक है, एड्रेस क्या है, किस जगह पे उन्हें जाना है, और वहाँ की पॉपुलेशन, वहाँ रहने वाले लोग कितने हैं, ये पहले ही आपको डिसाइड कर लेना है। देन उसके बाद ही अपनी होम विजिट को आपको कैरी करना है।
तो होम विजिट करने से पहले की जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं वो सारी हम कौन सी फेज़ में देखते हैं, प्री विजिट एक्टिविटीज़ वाली जो फेज़ होती है जिसको हम सेकंड फेज़ बोलते हैं होम विजिट की, उसमें हम देखते हैं। नेक्स्ट है activities during home visit. Home visit के दौरान आप क्या क्या एक्टिविटीज़ करते हैं। Always carry the kit and bag with your hand. हमेशा आपको जो होम विजिट बैग होता है, ठीक है, वो आपको हैंड में क्या करना है, कैरी करना है, अपने हाथ में कैरी करना है, और ऐसे वाले हैंड में कैरी करना है जो नॉन डोमिनेंट होता है। नॉन डोमिनेंट मीन जिसका आप यूज़ क्या करते हैं, बहुत कम करते हैं। नॉर्मली जो डोमिनेंट हैंड होता है वो सबका राइट हैंड होता है, ठीक है। तो हमें ज़्यादातर अपना बैग कहाँ कैरी करना है, नॉन डोमिनेंट हैंड पर कैरी करना है। नेक्स्ट है visit on the first home visit the nurse should introduce herself to the family member. जब कोई नर्स है वो होम विजिट के लिए किसी फैमिली मेम्बर से मिलेगी या किसी के घर जाएगी तो सबसे पहले वो अपना आप को इंट्रोड्यूस करेगी, अपने बारे में फैमिली मेम्बर्स को बताएगी कि उसका नाम क्या है, वो क्यों आई है, उसको क्या करना है, वो किस तरीके से उनकी बीमारियों को दूर कर सकती है, इस सब के बारे में उसको बताना है। नेक्स्ट है the nurse should assist the family need and plan the nursing care according to the need. Nurse को क्या करना है, फैमिली की नीड को असिस्ट करना है, उनकी जो आवश्यकताएँ हैं उनके अकॉर्डिंग अपना प्लान बनाना है और उसी के अकॉर्डिंग उनको केयर प्रोवाइड करनी है। नेक्स्ट है making nursing diagnosis and treatment. और क्या करना है, नर्सिंग डायग्नोसिस बनाना है और उनका ट्रीटमेंट करना है। नर्सिंग डायग्नोसिस का मतलब उनसे उनकी दिक्कतें पूछनी है और फिर उन दिक्कतों को आइडेंटिफाई करके उनकी डिजीज़ का पता लगाना है। डायग्नोसिस बनाने के बाद नर्सिंग केयर प्लान बनाना है। देन क्या प्राथमिकताएं हैं उनकी, उन सबको स्टैब्लिश करना है कि पहले आपको कौन सी उनकी प्रॉब्लम्स को दूर करना है, देन उसके बाद कौन सी प्रॉब्लम को दूर करना है। नेक्स्ट एडवाइस हॉस्पिटलाइजेशन। अगर उनकी दिक्कत बढ़ी हुई है, ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो उनको सलाह देनी है कि अब आप हॉस्पिटल जाकर एडमिट हो जाएं। हॉस्पिटल के बारे में बताना है कि आपको कहाँ जाना है, क्या प्रोसेस करना है, उसके सब के बारे में आपको एडवाइस देनी है। नेक्स्ट है इम्यूनाइजेशन के बारे में, टीकाकरण के बारे में उन्हें सलाह देनी है, उन्हें बोलना है अपना टाइम टू टाइम टीकाकरण करवाएं। नेक्स्ट है give health education on personal hygiene and environmental hygiene. Personal hygiene और इन्वायरमेंटल हाइजीन से रिलेटेड एजुकेशन प्रोवाइड करनी है, हेल्थ एजुकेशन प्रोवाइड करनी है। नेक्स्ट है advice mother on nutrition of the children. Mother को क्या करना है, एडवाइस देनी है कि वो बच्चों को किस तरीके का न्यूट्रिशन प्रोवाइड करें। अगर बच्चा छोटा है तो उसको कैसी डाइट देनी है मदर को, अगर मदर प्रेग्नेंट है और मदर के यूट्रस में बच्चा है तो उस टाइम पे मदर को कैसी डाइट लेनी है उसके बारे में भी एजुकेशन देना।
कौन सी वाली फेज़ में हमारा थर्ड फेज़ है जिसको हम बोलते हैं एक्टिविटीज़ फेज़, ठीक है। जो क्या है, जब हम विजिट करते हैं, जिस टाइम पे हम Home visit कर रहे हैं उस टाइम पे जो हम सारे काम कर रहे हैं वो सारा हमारा इस फेज़ के अंदर आता है। नेक्स्ट है हमारी टर्मिनेशन फेज़। टर्मिनेशन फेज़ में है nurse patient goals are reached. Termination नाम से ही पता चल रहा है, अगर आपने पेशेंट को पूरी केयर दे दी और आप अपने गोल तक पहुंच गए तो कौन सी फेज़ स्टार्ट हो जाएगी आपकी, टर्मिनेशन फेज़ स्टार्ट हो जाएगी। इसमें है the patient changes his residence, the nurse transfer to patient care to other nurse. अब क्या है, नर्स ने जिस पर्टिकुलर दिक्कत के या प्रॉब्लम के लिए वो गई थी होम विजिट करने के लिए, तो वो अपनी उसने दिक्कत को क्या कर दिया, जो पेशेंट की दिक्कत थी उस पेशेंट को उसने दूर कर दिया और उससे रिलेटेड केयर दे दी। तो नर्स क्या करेगी, फिर जो दूसरी नर्स होगी, ठीक है, जो अदर प्रॉब्लम से रिलेटेड एजुकेशन देने वाली होगी, उसको उस पर्सन को हैंडल या हैंड ओवर कर देगी। नेक्स्ट है post visit. Post visit activities include recording and reporting. Post visit जो होती है ये सबसे लास्ट Home visit की फेज़ है, ठीक है, फाइव नंबर पे ये आती है। और पोस्ट विजिट नाम से ही पता चला है विजिट के सबसे लास्ट में। पोस्ट विजिट में कौन कौन सी एक्टिविटीज़ शामिल हैं, इसमें रिकॉर्डिंग और रिपोर्टिंग, यानी आपने जितनी भी एक्टिविटीज़ की हैं उन सबको रिकॉर्ड और रिपोर्ट, मीन्स उनकी रिकॉर्डिंग और रिपोर्टिंग मेंटेन करके रखना है। कौन सी विजिट में आता है आपका, पोस्ट विजिट में आता है। नेक्स्ट है preparing for next home visit with comprehensive plan to meet the goal. क्या करना है, नेक्स्ट होम विजिट के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी है, ठीक है। कम्प्लीटली क्या है, आपको पहले ही अपना गोल डिसाइड कर लेना है या पर्पस डिसाइड कर लेना है, उसकी प्लानिंग कर लेना है कि अब नेक्स्ट बार जब आप होम विजिट के लिए जाएंगे तो कौन से पर्टिकुलर टॉपिक पे आप लोगों को एजुकेशन देंगे या उनको केयर प्रोवाइड करेंगे। थैंक यू फ्रेंड्स, ये थी हमारी होम विजिट। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम बैक टेक्निक के साथ। तब तक के लिए bye, thank you so much.